गाइस आज की वीडियो थोड़ी बड़ी होने वाली है लेकिन बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको व्हाट्सअप के सेटिंग सेक्शन में जितने सारे सेटिंग्स है उस सब के बारे में बताऊंगा, स्क्रीन पर भी आपको दिखाऊंगा ताकि आप उनको पूरी तरह समझ सके और आपको बार बार स्पेसिफिक आपको सेटिंग ना देखनी पड़े। तो मैं आपको जल्दी आपका टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, जल्दी जल्दी हम देखेंगे क्या क्या सेटिंग है। आपको अभी फ़ोन पर लेकर चलते हैं और उसमें देखते हैं। तो वीडियो को ज़रूर आप पूरा देखना ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके और सेटिंग के जितने भी सेक्शन है पूरे मैं आपको कवर करके दिखाऊंगा, तो आपको पूरा आपको इन्फॉर्मेशन मिल सकेगा। और वीडियो को अभी से लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो hi guys, my name is Shahi and you watching Techy Shahi. तो सबसे पहले व्हाट्सअप ओपन करके हम अपने सेटिंग्स में जाते हैं। तो आपको टॉप राइट में जो तीन डॉट मिलते हैं वहाँ पर आप टैप करके सेटिंग्स में जा सकते हैं। उसके बाद हम लाइन से पूरे सेटिंग्स देखेंगे। तो सबसे पहले प्रोफाइल का सेक्शन आप देख रहे हैं जिस पर शाही लिखा हुआ मेरा नाम, उस पर हम टैप करें तो हमको क्या क्या ऑप्शन मिलते हैं। पहला जो कैमरा का आइकन मिल रहा है उसमें आप टैप करके अपने फ़ोटो को डाल सकते हैं, दूसरा फ़ोटो लगा सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, या फिर अगर आपका फ़ोटो लगा हुआ है तो उसको डिलीट कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। उसके नीचे यहाँ पर ना नेम के नीचे शाही लिखा हुआ है, तो आप इस पर टैप करके पेंसिल आइकन को अपना नाम चेंज कर सकते हैं, कुछ भी दूसरा रख सकते हैं जैसे सेव। और उसके बाजू में आपको इमोजीज का जो ऑप्शन मिल रहा है, आप इस पर टैप करके जो इमोजीज चाहे आप वो भी रख सकते हैं और यहाँ पर सेव टैप करने के बाद वो सेव हो जाएगा। उसके बाद नीचे जो नीचे जो दूसरा ऑप्शन दिख रहा है वो अबाउट का। अबाउट में आप कुछ अपना स्टेटस रख सकते हैं जैसे I am busy या फिर इन ए मीटिंग, ऐसा कुछ भी दूसरा ऑप्शन, या फिर आप चाहें तो कोड्स वगैरह कुछ रख सकते हैं, या आपका दूसरा मेन नंबर है तो कॉल ऑन this number करके अपना नंबर भी रख सकते हैं। यहाँ पर टैप करके आप इसको हटाकर दूसरा रख सकते हैं। मैं फ़िलहाल के लिए इसको कैंसिल कर देता हूँ। ये हो गया। उसके बाद हम अकाउंट की सेटिंग देखेंगे। अकाउंट में हम गए तो हमको बहुत सारे सेटिंग मिलती है। उसमें टॉप जो फर्स्ट सेटिंग हुआ प्राइवेसी की, उसमें who can see my personal info, आपके जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो कौन देख सकता है। तो उसमें नीचे आपके बहुत सारी चीज़ आपको देखने को मिल रही है। फर्स्ट है लास्ट सीन, मतलब आपने लास्ट बार कब व्हाट्सअप खोला था। अगर आप इसको आ, तीन ऑप्शन आपको मिलेगा टैप करने के बाद, एवरीवन तो सब लोग देख सकते हैं, फिर माय कॉन्टैक्ट्स आपके कॉन्टैक्ट्स में जो लोग हैं वो लोग देख सकते हैं। उसके बाद जो लास्ट है नोबडी, ये कोई नहीं आपका लास्ट सीन देख सकता। लेकिन इसको करने के बाद आपको एक दिक्कत ये भी होगी कि आप भी किसी का लास्ट सीन नहीं देख सकते हैं। तो आप ऐसा चाहते हैं कि मेरा लास्ट सीन किसी को नहीं देखे, मैं कब ऑनलाइन था और दूसरों का देखे, तो ऐसा नहीं होगा। तो अगर आप नोबडी करेंगे तो लास्ट सीन आपका किसी को नहीं दिखेगा, लेकिन किसी का आपको भी नहीं दिखेगा। उसके बाद लास्ट थर्ड पे देखें तो अबाउट है, तो आपका अबाउट जो सेक्शन है मैंने बताया था उसमें आप कोट्स रख सकते हैं या कुछ भी रख सकते हैं। वो आपका कौन कौन देखना है, एवरीवन सब लोग देख सकते हैं। माय कॉन्टैक्ट्स आपके जो कॉन्टैक्ट्स में है वही लोग देख सकते हैं, नोबडी तो कोई भी नहीं देख सकते हैं। उसके बाद स्टेटस, स्टेटस आपका कौन लोग देख सकते हैं उस पर आप टैप करके वो भी कर सकते हैं। उसके बाद मेन जो चीज़ है बहुत लोग इसको यूज़ करते हैं वो है रीड receipts. इसमें क्या होता है कि आपने जो व्हाट्सएप में मैसेज भेजा है वो अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो ऑफ करने के बाद क्या होगा, जो आपने मैसेज भेजा है या किसी ने आपको मैसेज भेजा है, रीड रीड रिसिप्ट मतलब किसी ने आपको मैसेज भेजा है तो आप वो मैसेज पढ़ लेंगे, लेकिन उसको पता नहीं चलेगा कि आप मैसेज पढ़ चुके हैं, क्योंकि जो मैसेज पढ़ा जा सकता है वो पढ़ा जा चुका है, उस पर दो ब्लू टिक आते हैं। लेकिन अगर आप इसको ऑफ कर दें तो ब्लू टिक वो बंदे ने जिसने आपको भेजा है उसको देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन इसमें भी ये दिक्कत है कि आप भी अगर किसी को मैसेज भेजे और वो मैसेज पढ़ लिया तो आपको भी ब्लू टिक देखने के नहीं मिलेगी। फिर नीचे ग्रुप्स है, ग्रुप में टैप करें तो इसमें आपको ग्रुप में कौन कौन ऐड कर सकता है, तो एवरीवन मतलब कोई भी अननोन नंबर भी आपको ग्रुप में ऐड कर सकता है। माय कॉन्टैक्ट्स मतलब जो कॉन्टैक्ट्स आपके फ़ोन में है वही लोग आपको ग्रुप में ऐड कर सकते हैं। Last my contact, my contact except, तो इसमें आप टैप करके जाएँ तो इसमें माय कॉन्टैक्ट्स उसमें कौन कौन नहीं सर्च कर सकता, नहीं आपको ऐड कर सकता है, उसका ऑप्शन मिलता है। उसके अलावा हम बैक जाएँ तो लाइव लोकेशन, अगर आप अपनी लोकेशन शेयर करना चाहते हैं तो उसको ऑन करें तो आपके लोकेशन से शेयर होगी। उसके बाद ब्लॉक्ड कॉन्टैक्ट्स, आपने कितने लोग को ब्लॉक किया है वो वहाँ पर दिखेगा, उस पर जाकर आप किसी को अनब्लॉक भी कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट में जो है फिंगर फिंगरप्रिंट लॉक, अगर आप इसको एनेबल करें तो आपका फ़ोन जिस तरह, अगर आप फिंगरप्रिंट फिंगरप्रिंट सेंसर आपके फ़ोन में, तो जिस तरह आपका फ़ोन का लॉक फिंगरप्रिंट से खुलता है उसी तरह व्हाट्सएप भी आपका फिंगरप्रिंट से ओपन होगा। तो इस तरह आप फिंगरप्रिंट से अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। बाइक जाएंगे, ये प्राइवेसी का पूरा सेक्शन हो गया। उसके बाद देखेंगे सिक्योरिटी का सेक्शन, उस पर टैप किए। इसमें आपको ज़्यादा कुछ देखने के लिए नहीं है। शो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, इसको आप ऑन नहीं करें तो अच्छा है, ये सिक्योरिटी ज़्यादा उसमें बात करने का बात नहीं है। मेन जो बात था वो अकाउंट में पूरा हो गया। चेंज नंबर, थर्ड नंबर पर मेन जो है, अगर आपको नंबर चेंज करना है तो नंबर चेंज होगा, लेकिन आपका ग्रुप जो है और बाकी सारी चीज़ें हैं जो चैट्स वगैरह है वो उसी तरह रहेंगे। रिक्वेस्ट अकाउंट इन्फो, आपके अकाउंट का अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो व्हाट्सअप वाले को आप, ऑफिशियल व्हाट्सअप वाले को आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं, वो लोग आपका अकाउंट का इन्फॉर्मेशन भेज देंगे। डिलीट माई अकाउंट, अगर आप अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं। बैक गए, अब चार्ट्स में जाते हैं। चार्ट्स में आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, मैं फटाफट आपको बता रहा हूँ। फर्स्ट जो ऑप्शन है वो थीम का, मतलब अभी आपका लाइट थीम या डार्क थीम। डार्क थीम करें तो आपको अंधेरे में ज़्यादा अच्छा रहता है क्योंकि उसमें उतना लाइट देखने को नहीं मिलती, आपकी आंख ज़्यादा ख़राब नहीं होती। और डार्क अगर आप करें तो उससे एक और फ़ायदा है कि आपकी बैटरी जो रहती है वो कम खर्च होती है, ज़्यादा बैटरी ड्रेन नहीं होती है। तो मैंने अभी लाइट में किया, आप चाहे तो डार्क में कर सकते हैं। ओके करने के बाद ये थोड़ा काला काला पूरा हो जाएगा। अभी के लिए इसको कैंसिल करते हैं। नेक्स्ट देखिए वॉलपेपर, तो आप नो वॉलपेपर भी कर सकते हैं। गैलरी में जाकर, यहाँ बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, गैलरी में जाकर आप कोई अपना खास फोटो रखना चाहते हैं तो वो खास फोटो भी रख सकते हैं। उसके बाजू में तीसरा है सॉलिड कलर, मतलब सिर्फ एक कलर, या तो ब्लैक या तो वाइट या तो येलो ऑरेंज, कोई भी एक कलर रख सकते हैं आप।
वॉलपेपर के लिए। फिर वॉलपेपर लाइब्रेरी, ये दूसरा, ये बैक करेंगे इसको भी। उसके बाद इन चार्ट चैट सेटिंग्स में देखो बहुत सारे सेटिंग्स है। उसमें फर्स्ट जो है वो इंटर is send. अगर आप कुछ मैसेज टाइप कर रहे हैं तो इंटर दबाए तो हम दूसरी लाइन में आते हैं, लेकिन अगर ये ऑप्शन आप ऑन कर दें तो आपको ज़्यादा स्पीड चैटिंग करने के लिए इंटर दबाएँ तो डायरेक्ट सेंड हो जाएगा, लेकिन हमको वो आदत नहीं है तो ये नहीं करना ही बेटर रहेगा। Media visibility, show newly downloaded media in your phone's gallery. आपने जो जो अभी डाउनलोड किया है व्हाट्सअप से, जो वीडियो है, फोटो है, वो आपके लाइब्रेरी में, आपके गैलरी में दिखाना है, उसका ऑप्शन है, तो इसको ऑन करें तो सही है। उसके बाद है फ़ॉन्ट साइज़। आपका जो फ़ॉन्ट है व्हाट्सअप का वो स्मॉल मतलब छोटा छोटा आएगा, लार्ज मतलब बड़ा बड़ा फ़ॉन्ट आएगा, उतना अच्छा नहीं दिखेगा, इसलिए मीडियम ही आपको अच्छा ऑप्शन है, मीडियम ही ठीक है। उसके बाद ऐप लैंग्वेज, ये इंग्लिश ही रहना है, जो आपके फ़ोन की लैंग्वेज वही अच्छी है। उसके बाद चैट बैकअप, ये जो ऑप्शन है इसमें आप अपने चैट को बैकअप कर सकते हैं और आपका जो चैट रहेगा वो बहुत महफूज रहेगा, ताकि आप अपने जीमेल से अगर दूसरे इसमें कभी ऑन किए, दूसरे अकाउंट फ़ोन में अगर आप अपना व्हाट्सएप अकाउंट ऑन किए तो आपको एक बैकअप का ऑप्शन मांगेगा और जो जो चैट्स पूरा इसमें है वो उसमें बैकअप हो जाएगी। इसको बैक करते हैं, फिर हम देखेंगे नोटिफिकेशंस, इसमें क्या क्या ऑप्शन है। कन्वर्सेशन टोन्स, अगर कोई आपको मैसेज भेज रहा है या आप मैसेज भेज रहे हैं तो टक टक करके जो साउंड आता है वो आपको इसमें देखने को मिलेगा। उसके बाद मैसेजेस सेक्शन के अंदर बहुत सारे आपको ऑप्शन मिले हैं। फर्स्ट है फर्स्ट है नोटिफिकेशन टोन, मतलब नोटिफिकेशन आप व्हाट्सएप का डिफ़ॉल्ट रहता है, उसके अलावा भी आप कोई नोटिफिकेशन लगा सकते हैं खुद से। उसके बाद वाइब्रेट, अगर आपको मैसेज वगैरह आ रहा है तो वाइब्रेट भी होगा थोड़ा फ़ोन ऐसा। फिर पॉपअप नोटिफिकेशन, आपको कोई मैसेज आ रहा है तो वो पॉपअप करना है या नहीं, उसके लिए नो पॉपअप ही इसमें बेटर ऑप्शन रहेगा, इसको बैक कर देते हैं। फिर लाइट आपके व्हाट्सएप में जो है वो कौन सी रहना चाहिए, जो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है, red, yellow, green, cyan, blue, purple, इसको हम वाइट पर ही अच्छा रहता है, उसको बैक कर देंगे। फिर ग्रुप का आप नीचे देखें तो ग्रुप का जो सेक्शन है उसमें बहुत सारे आपको ऑप्शन मिले। नोटिफिकेशन टोन, ग्रुप के लिए आप खास नोटिफिकेशन रख सकते हैं ताकि आपको पता चले कि किसी पर्सन ने भेजा है या किसी ग्रुप से वो मैसेज आया है। वाइब्रेट और पॉपअप नोटिफिकेशन और लाइट, ये भी सेम उसी तरह है। फिर उसके बाद कॉल सेक्शन में आपको दिख रहा है रिंगटोन, उसका भी आप सेव कर सकते हैं, अलग रिंगटोन और वाइब्रेट का ऑप्शन मिल रहा है। अब नोटिफिकेशन से हटे, अब हमको जाना है डाटा एंड स्टोरेज यूसेज में। तो इसमें ये भी थोड़ा अच्छा फीचर है और थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी देखना है आप लोग। फर्स्ट ये कितना आप यूज़ किए वो पूरा बता रहा है। उसके बाद मीडिया ऑटो डाउनलोड है, व्हेन यूजिंग मोबाइल डाटा, जो आप इस पर टैप करें तो आप जब मोबाइल डाटा यूज़ कर रहे हैं तो आपको क्या क्या चीज़ डाउनलोड होना है। तो आप अगर सिर्फ फ़ोटोज़ किए तो सिर्फ फ़ोटो डाउनलोड होगा, ऑडियो किए तो सिर्फ ऑडियो ऑडियोज डाउनलोड होगा, लेकिन आपको उससे अच्छा बात करने का पूरा हो जाएगा। मतलब कोई वॉइस भेज रहा है बार बार तो आपको बार बार डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा अगर आप इस पर टैप कर दे तो।
और वीडियोस, डॉक्यूमेंट्स, फोटोज़ और ऑडियोज़ चारों आप कर दें तो मोबाइल डाटा अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आपका मोबाइल डाटा बहुत ही ज़्यादा खर्चा होगा। तो अगर अभी आपका ये चारों हैं तो उसको हटा दें, आप जिसको चाहे उसी को डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने सबको हटा दिया है इसलिए कैंसिल करता हूँ। उसके बाद व्हेन कनेक्टेड ऑन वाईफाई, अगर आप वाईफाई किसी का यूज़ कर रहे हैं तो उस वक्त क्या क्या आप डाउनलोड कर सकते हो, इसको आप चारों कर दें तो वो ठीक रहेगा, या फिर आप अपने हिसाब से जो करें उसको चलेगा। फिर व्हेन रोमिंग, इसमें जब आप रोमिंग या सफ़र वगैरह कर रहे हैं और आपका सिम रोमिंग में है, नेटवर्क नहीं आ रहा, तो उस वक्त क्या क्या डाउनलोड करना है उसका भी ऑप्शन है, तो वो भी किसी पर आप टिक ना करें, वही सही रहेगा आपको। फिर कॉल सेटिंग यहाँ पर जो दिख रहा है वो अगर आपका ज़्यादा, अगर आपके पास इंटरनेट का बैलेंस नहीं है ज़्यादा, तो आप क्या करना, इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करने के बाद आपका जो डाटा रहेगा वो कम खर्चा होगा और कॉल वगैरह के वक्त वो ज़्यादा खर्चा नहीं होगा। बैक करें, उसके बाद हेल्प, यहाँ पर आप जाकर व्हाट्सएप से कुछ हेल्प मांगना चाहते हैं, उनसे कांटेक्ट करना चाहते हैं कि मेरे अकाउंट में ये बग आया है, ये मेरा अकाउंट में मिस्टेक हो गया है, तो उसका पूरा आप कर सकते हैं कॉन्टैक्ट एस में जाकर। एफ ए क्यू मतलब फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, जो बहुत लोगों ने पहले कॉमन कॉमन क्वेश्चन किए उसके आंसर वहाँ पर आपको मिलेंगे। Terms and privacy policy, WhatsApp के क्या क्या रूल्स वगैरह वो, वो है। फिर ऐप इन्फो, ये ऐप के बारे में थोड़ा व्हाट्सएप के बारे में बताया जाता है। फिर लास्ट जो आपको मिल रहा है वो इनवाइट ए फ्रेंड, आप अगर किसी फ्रेंड के पास व्हाट्सअप नहीं है तो आप उस फ्रेंड को इनवाइट करके व्हाट्सअप लिंक भेजकर वो लिंक पर टाइप करेगा तो व्हाट्सअप उसका ओपन होगा प्ले स्टोर या कहीं पर, तो वो डाउनलोड कर सकता है व्हाट्सअप को। लास्ट में दिख रहा है फ्रॉम फेसबुक, मतलब फेसबुक ने व्हाट्सअप को ख़रीद लिया है, ये आपको मालूम होगा, इसलिए अभी फेसबुक के अंडर ही व्हाट्सअप भी चलता है, इसलिए आपको ये ब्रांडिंग मिल रही है। तो इतना ही बताना था आपको व्हाट्सअप की जो पूरी सेटिंग्स है, जो मेन मेन सेटिंग्स है वो मैंने आपको पूरा बता दिया। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। तो आप इसको अपने रिलेटिव्स, फ्रेंड्स सबके साथ शेयर कर दें ताकि उनको भी फ़ायदा हो सके। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें and I will see you guys in the next video.